रावी नदी के तट पर बना बसड़ा जिसको लेकर काफी लोगों ने विरोध किया था पर पूरप कॉंग्डिस सरकार के मुख्यमंत्री विर्भद सिंग ने बरसों से लंबित पड़ी बसड़े की मांग को जल्दी जल्दी से कैसे अमलिजामा और जंपावाश्यों की बातों को दरकिनार करते हुए खत्रे वाली जगह में बस अड़े का लॉलिपॉप देकर चुप करवा दिया लोगों ने बताया कि 1995 में भी इसी रावी नदी में भ्यंकरबाड आई थी और तो वो समय भी लोगों को काफी नुकसान उठाना पड़ा था और चंबा के कई सं बता है कि दो भागों में विवाजत हो चुकी चंबा नदी जिसका कि एक मुख ठीक मुख्या बस अड़े के सामने हैं जो कि कभी भी कहर ढ़ाने के लिए चक्षम है लोगों का कहना है कि वैसे ही ये बस अड़ा डेंजर जोन में बना हुआ है इन्होंने पूरव सरकार की उस घोशना पर भी सवालीय निशान लगाते हुए कहा कि एक तरफ सरकार खुद नदी नालों के समीब कोई भी सरकारी भवन नहीं बनाने की बात करती है तो वहीं दूसरी तरफ खुद ही इसका उलंगन भी करती है लोग इस बस अड़े को यहां से सिफ्ट कर सुरक्ष पर जिस तरह से चमबा में बस्टन बना है पहले तो इसकी जगाई बड़ी निजारी जो की हुई है बहुत गलत है क्योंकि रावी नदी के नस्दीक बनाने का तो इसका कोई तात्परे बनता ही नहीं था जिस तरह से अभी हम देख सकते हैं पिछले वर्ष भी और इस वर् सकते दुरगठना का शिकार हो सकता है इतने लोग वहां पर आते और किसी भी टाइम अंदर से देखा जाए तो जमीन पूरी तरह से धस शुकी हुई है और किसी टाइम यह बड़ा एक हाथसा हो जाए तो यह एक बहुत बड़ा घंबीर विशे एक चमबा वालों के लिए हुआ है इस पर सरकार संग्यान ले हम यही एक आशा करते हैं इसी वर्स बसात की दिनों में आए इस भेंकर बाट का ऐसा रौतर रूप देखकर जिला परशाशन की हाथ पाम तो जरूर फोले थे डीसी चमबा विवेक भाटिया ने उस दिये के अपने इंटर्व्यू में बताया था कि जिस जगह पर यह वस अड़ा बना हुआ है उस जगह पर रावी नदी का बहाब बहुत जाला है और इसका कोई ठोस ताई हलने के लिए हम विवाग के अधिकारियों से बात करने हैं बताते चले कि प्रशाशन द्वारा तीन महीनों के बाद इस दास्ते को बह रख्सित है जो है वो फूर्ड ऑटरेटिक रूट जो है वो वरक्शॉप के पास से वहां से उसको हम ने की आज है इसका आज हमने एक्सराफ से एनेज दिजन से बात किये है क्योंकि बार बार वाश हो रहा है यहां पे थुड़ सा क्योंकि नदी का बहाब थुड़ा है और एनेज इसमें जो भी प्रोपोजल लेकि आता है तो उसको हम एक लॉंग टर्म बेसिस सॉल्यूशन के तौर दे आज इंप्लिमेंट करने के लिए हम इसमें कोशिश करेंगे कि इसको दो या तीन महीने में इस तरह का कोई एक हाई और एक हो समाधान इस चीज का किया